आपने Picasso का नाम सुना होगा। आप पता नहीं मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, लेकिन आप मेरे को चित्र बना के दीजिए। उन्होंने एक ड्रॉ किया और दस मिनट में एक चित्र बना के दे दिया। हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि कोरोना पेंडेमिक में आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे अपने फैमिली के साथ, अपने घर में। आज मैं एक बड़ा इंटरेस्टिंग घटना कह लीजिए, स्टोरी कह लीजिए, जैसा भी कह लीजिए, मैं सुनाऊंगा आपको। इसका मतलब ये है, और स्टोरी का मतलब मैं आपको एक छोटा सा चीज़ बताऊंगा। काफ़ी फेमस आदमी है, अब उनकी स्टोरी कह लीजिए, उनके लाइफ के इंसिडेंट कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, कि आपको ये पता चलेगा कि ज़िंदगी में कोई भी, आप दुनिया में सब कुछ किसी से छीन सकते हैं, चुरा सकते हैं, उसका संपत्ति, उसका घर, उसका हर चीज़, लेकिन उसका जो ज्ञान है, उसने जो अर्जित किया है ज्ञान को, वो कोई नहीं चुरा। जैसे कि एजुकेशन है, आप कोई नहीं चुरा सकता। लक्ष्मी को तो आप चोरी कर सकते हो, लेकिन सरस्वती ने जो ज्ञान दिया है वो चोरी नहीं हो सकता। दुनिया का कोई भी कितना भी बड़ा भी चोर हो, वो आपके जो ज्ञान है उसको नहीं ले सकता। जो कोशिश करेगा वो उससे बड़ा मूर्ख कोई नहीं होगा। तो दुनिया में एक ऐसी ही चीज़ है जिसकी चोरी नहीं कर सकते आप। अब मैं कहानी शुरू करता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि जैसे मैं अक्सर बोलता हूँ, मैं फिर बोलता हूँ कि आप लोग देखते हैं वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। मेरा निवेदन है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें। क्योंकि देखिए, जो आप अनुभव करते हैं वो तो ठीक है, आप बोल सकते हैं, लेकिन कुछ स्टोरी होते हैं वो हमें, मुझे किताब पढ़नी पड़ती है। कुछ बार, कई बार क्या होता है कि मतलब कोई एक लाइन किसी ने कुछ बोला, उस पर मैं स्टोरी बनाता हूँ, क्योंकि क्रिएट करता हूँ, तो उसमें भी दिमाग लगाना पड़ता है। तो अब आप लोग थोड़ा सा बूस्टअप मिलेगा, आप लोग अगर शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे भी बूस्ट मिलेगा और मुझे भी अच्छा लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने Picasso का नाम सुना होगा, बहुत बड़े चित्रकार थे वर्ल्ड में।
एक बार वो गुजर रहे थे तो एक महिला उनको पहचान लिया, महिला ने। वो दौड़ कर गई, बोली आप Picasso हैं क्या? उन्होंने बोला हाँ, आप कैसे पहचान? अरे मैं आपका बहुत इंटरव्यू देखा है, फ़ोटो भी देखी है न्यूज़पेपर में, ऐसा वैसा, मैंने आपको इसलिए पहचान गई और मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। तो बोले जी धन्यवाद। उन्होंने हाथ जोड़ा, ठीक है। लेकिन उन्होंने जब जाने लगे तो रोकने लगी कि नहीं, लेकिन आप बहुत मुश्किल से मिले हैं, दोबारा मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, नहीं आप करेंगे नहीं, आप बोलिए क्या बात, आ तो मेरे को एक आप चित्र बना कर दीजिए। तो उन्होंने बोला कि अरे आपको फिर कभी बना दूंगा, अभी मैं रास्ते में हूँ, जा रहा हूँ कहीं। उन्होंने बोला कि नहीं नहीं नहीं, आप पता नहीं मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, लेकिन आप मेरे को चित्र बना के दीजिए। तो वो बोले कि अच्छा आप एक काम कीजिए, मेरा एड्रेस रख लीजिए, मैं दोबारा मेरे घर पे आइएगा, मैं बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, अभी मैं जा रहा हूँ रास्ते में कैसे चित्र बना सकता हूँ। वो महिला जिद जिद पे अड़ गई, नहीं आपको तो बनाना ही पड़ेगा। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, आपके पास कोई paper है तो दीजिए। उन्होंने एक ड्रॉ किया और दस मिनट में एक चित्र बना के दे दिया। तो उन्होंने तो बोले कि अरे आप तो फटाफट दस मिनट में ही बना दिए। कह रहे दस मिनट तो बनाया है, लेकिन ये मिलियन डॉलर का चित्र है। वो तो महिला तो कुछ बोली नहीं, बोली अरे यार, जब वो चले गए तो बोली कि अरे तो ऐसे ही बोल दिए, दस मिनट में कोई मिलियन डॉलर का चित्र बना देगा। ऐसा करते करते वो घर आ गई। घर आ गई तो उसने अपने पति से शेयर किया, बात उत किया, तो बोले कि अरे यार हाँ, वो, वो उन लोगों को लगा उन्होंने बहुत इजी वे में लिया, लेकिन एक होता है ना आदमी के दिमाग में बात चलती रहती है कि इतना बड़ा आदमी बोला है तो चलो एक बार पता भी कर लेते हैं। तो जब उनके दिमाग में ऐसा ख्याल आया तो उन्होंने गए दुकान पे, बोले कि एक चित्र है, इसका क्या कीमत होगा? तो उन्होंने बोला कि तो मिलियन डॉलर में बिकेगा, बहुत कीमती चित्र है, तो आप कहाँ से लेके आए? तो तो दंग रह गए, यार तो सही बात बोले वो तो। वो घर पे आए वो लोग तो एकदम बोले कि अरे यार तो सही बात है, बंदा सही बोला, हम लोग मजाक में ले लिए। अब वो लोग बोले कि अरे भाई ये काम करे, दोनों दंपति लोगों ने निर्णय किया कि भाई ये काम करते हैं तो अच्छा बिजनेस है, हम भी चित्रकारी सीख जाएंगे और पैसा कमाएंगे, कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। और दस मिनट में अगर मिलियन डॉलर कमा सकते हैं तो क्या मतलब है, दिन भर में कभी भी चित्र बना लेंगे और पैसा कमाएंगे, ये तो अच्छा रास्ता निकल गया। अब दोनों दंपति बात करके बात करके अब उन्होंने विचार किया कि एक बार Picasso साहब से मिलते हैं और उनसे सीख लेते हैं, या दस मिनट तो लगेगा, जब वो दस मिनट में सिखाते तो एक घंटे में सिखा देंगे।
तो वो फिर Picasso के घर पहुँचे। तो Picasso साहब से घर पहुँचे तो उन्होंने बोला कि भाई आपने सही बोला था कि मतलब वो मिलियन डॉलर का है और हमने पता किया तो सही लगा। कह रहे क्या आप दुकान पे चले गए थे आप लोग? तो बोले हाँ हम लोग पता किए, ऐसे ही आपको जानने के लिए नहीं कि आप, हमें लगा कि आप मजाक तो नहीं कर रहे हैं ऐसा करके, मतलब वो लोग ये भी नहीं दिखाना चाहते थे कि भाई हम लोग क्रॉस क्वेश्चन होता है ना वो चेक करने के लिए, भाई इतना बड़ा आदमी है अगर उसको क्रॉस कर तो उसको कहीं बुरा लग गया तो, और आए हैं सीखने के लिए। तो उन्होंने बोला कि नहीं हम तो समझे कि आप मजाक कर रहे हैं, तो हम इसलिए कि आप हमें मजाक कर रहे हैं तो इसलिए हम लोग चले गए। कह रहे ठीक है कोई नहीं। कहा तो कह रहे कि आप किस लिए आए हैं आप लोग? कह रहे हम चाहते हैं कि आप ना हमें ये दस मिनट का painting सिखा दीजिए। तो कह रहे क्यों? अरे तो कह रहे कि नहीं आप हमें सिखा दीजिए, आप जो बोलेंगे हम लोग करने को तैयार हैं कि आप लोग दस मिनट का हमें painting सिखा दीजिए। तो बोले कि आप क्यों सीखना चाहते हो? कह रहे कि आप बताइए दस, अगर दस मिनट में आदमी दस मतलब मिलियन डॉलर का painting बना देगा तो क्या बुरा है, हम भी दस मिनट में सीख जाएंगे और हम भी painting बेचा करेंगे और पैसा कमाएंगे, फिर मतलब हम, हमें कोई काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो Picasso साहब ने एक बहुत बड़ी बात बोली कि भाई painting तो दस मिनट में ही बना सकते हैं और बनाया मैंने, लेकिन उसको सीखने में तीस साल लग गए। दस मिनट की painting बनाने के लिए मैंने तीस साल दिया और आप चाहते हो कि दस मिनट की painting को दस मिनट में सीख जाऊं, कैसे पॉसिबल है? कहने का क्या मतलब है कि कोई भी चीज़ में अगर आपको कुशलता चाहिए उसके लिए अथक प्रयास करना पड़ता है, कोई प्लेट में सजा के नहीं मिल जाएगा, मेहनत करना पड़ता है। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपको रात दिन एक करना पड़ेगा। यूपीएससी अगर कंप्लीट करना है तो आपको रात दिन एक करना पड़ेगा। कोई बिजनेस को आगे बढ़ाना है तो रात दिन एक करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि कोई आपके लिए मेहनत करेगा और आपको आगे, आपको दे देगा कि आप आगे बढ़ो, तो आपको ही आगे बढ़ने के लिए करना पड़ेगा। आपको पूरी ज़िंदगी उसमें लगानी पड़ेगी। जैसे आपने देखा है ना, कि खेती करता है किसान, अपना पूरा जान लगा देता है, तब जाके फसल निकलता है। और ज़रूरी नहीं कि फसल निकल भी जाए, बाढ़ में बह भी जाते हैं। लेकिन आप ये सोचोगे कि बाढ़ में बह जाएगा या मैं मेहनत कर रहा हूँ कहीं कंप्लीट नहीं हो पाया, मैं एक लाख सीट है और सात सौ निकलना है, किसी भी सीट के लिए कहीं भी कोई भी वैकेंसी होती है, छः सौ सीट होते हैं, लाख फॉर्म आते हैं। तो अगर ये सोचोगे तो आप ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाओगे, फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे, कहीं ना कहीं रुक जाओगे, आप आप सोच आप सोच में पड़ जाओगे। तो कहने का क्या मतलब है, कोई भी चीज़ दुनिया में आप करना चाहते हो तो अपने कर्म करो। आप रिजल्ट तभी पाओगे जब आप कर्म करोगे। आप ये मान लो कि आप कई लोग आप आपके पास जवाब होगा, कई लोग बोलते हैं अरे बहुत लोग मेहनत करते हैं सफल नहीं होते, लेकिन ऐसा कोई आदमी नहीं होगा जो बिना कर्म किए सफल हो जाए। तो आपका कर्म तो करना ही पड़ेगा। अब कोई लोग बोलेंगे अरे फलाना आदमी तो कोई मेहनत नहीं किया, उनके पिताजी ये हो गए। आप नहीं हो ना, आप अपनी परिस्थिति समझो। आपके हाथ में आपका कर्म है, ना आपके बाप दादा की संपत्ति है, ना उनका कोई जागीर है। तो आपको अपनी कर्म करना है, आपको कर्म करके ही आपको आगे बढ़ना है। तो अगर ना आपको अपने परदादा के बारे में, बाप के बारे में, अपने घर के बारे में नहीं सोचना है कि आपके पास क्या है, क्योंकि आपके पास अगर कुछ नहीं है तो आपका कर्म है, आपकी ड्यूटी आपके हाथ में है, आपको वो करना पड़ेगा, अथक प्रयास करना पड़ेगा, तब जाके ज़िंदगी में सफलता मिलेगी। आप ये भी सोच के मत करो ये असफल, बहुत लोग असफल हो जाते हैं, क्योंकि अगर वो भी रिजल्ट भी सोच लोगे तब भी आप कर्म नहीं करोगे। आप ये सोचो कि आपके हाथ में क्या है, ना आपके पिताजी का संपत्ति और ना रिजल्ट, परिणाम। आपके हाथ में आपका ड्यूटी है, कर्म है, परिश्रम है, मेहनत है, वही कर सकते हो और वही रिजल्ट देगा। आप खुले मन से कंसंट्रेट करके अपना काम करोगे, आपको ज़िंदगी में सफलता मिलेगी। आप किसी दकियानुसी बातों में मत घिरो, ये कौन क्या है, इसका रिजल्ट क्या होने वाला है, आप अपने कर्म पे फोकस करो। तो धन्यवाद दोस्तों, ये मेरा आज का स्टोरी एक छोटा सा स्टोरी था या इंसिडेंट समझ लीजिए ज़िंदगी के उनके। मैं इसलिए सुना है, मैं पढ़ा कहीं पे, मेरे को अच्छा लगा तो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए, आपको भी अच्छा लगेगा। कई बार क्या होता है, बड़े-बड़े लोग होते हैं, उनके साथ ज़िंदगी में ऐसी घटनाएं घट जाती हैं कि वो घटना ही एक स्टोरी हो जाती है, उससे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, काफ़ी हमें सीख मिलती है ज़िंदगी में। तो मुझे लगता है कि वो चीज़ मेरे को शेयर करना चाहिए था, इसलिए मैंने शेयर किया। ऐसे ही एक बर्नार्ड शाह की भी कहानी है मेरे पास, इंसिडेंट, कभी और सुनाऊंगा, कभी मौका मिलेगा किसी स्टोरी में अगर वो आ गया तो मैं आपको सुनाऊंगा कि बर्नार्ड शाह अमेरिका नहीं जाना चाहते थे, जब गए तो क्या हुआ। तो धन्यवाद, ये कहानी यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे एक अगले वीडियो में अगली कहानी के साथ। धन्यवाद।